आईए श्रोताओ कि जब राजा प्रथम मंझारानी को जलादों के हाथ सौप देते हैं क्योंकि राजा को वहम हो जाता है कि जो संतान मंझारानी को होगी वो एक दिन तुझे ही मार डालेगी तो राजा राणी को जल्लादों के हाथ सौफ देते है फिर मनझा राणी किस प्रकार से विलाब करने लगी रोने लगी और क्या कहती है सुनेगा रागनी के दौरा फिर मनझा राणी रुधने करे थी रोके न्यूडक राई फिर जल्लादों के हाथ सौफ दी तुझे रह्म ना आई मनझा राणी रुधन करे थी रोके न्यूडक राई जल्लादों के हाथ सौफ दी तुझे रह्म ना आई मनझा राणी रुधन करे थी हेर के से सवर करे वो रोनी साजन तरफ लखावे क्या गलती हो गई पियाजी आज जलम चूटावे मनझा राणी साजन मेरे फिर तो हे ते न पावे अपने हाथों नास करे तू बूल में धोका खावे फिर बार बार न्यू समझावे रहे बार बार समझावे राणी पर भूल में गलती खाई जल्ला दोके हाथ सोब दी तुझे रह्म ना आई मनझा राणी रुदन करे थी फिर सुपने में भिना सोची थी तू मेरा कतल करेगा देधिलियो साजन मेरे तू करया हुय करम भरेगा मैं पतिवर तावीर तरी मेरे बिना नहीं सरेगा खुद ब्याही ने मरवावे बता किस पैधीर धरेगा फिर आज अधम में नावड वो दी आज अधम में नावड वो दी अब कैसे हो भर पाई जल्ला दो के हाथ सोब दी तुझे रह्म ना आई मन जारानी रोजन करे थी मात पितान राजी हो के तेरे संग में ब्याही थी आज दिसोटा देवे पिया तेरी हर कम टहल बजाई थी सतर राणी पहली तेरे में कुन्य घवराई थी नरवर के भूप तेरा में बंस चलावने आई थी थेरे अज पतिवरता वीरतने रहे अज पतिवरता वीरतने जलादों को पकड़ाई जलादों के हाथ सोब दी तुझे रह्म ना आई मन जाराणी रोजन करे थी जिनको दुनिया कभी समझती में उनके पास गया था स्योराज सिहिंग भी मेरे साथ में बढ़के अदास गया था एक बात लिखवानी फीन्यों करके आस गया था पैसे लेके नाट गए मैं समझ के खास गया था केसी नागर ने दुरगे सुमरी फिर होगी सफल कमाई जल्ला दोके हाथ सोब दी तुझे रहम ना आई मन्जारानी रुदन करे थी